हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel current GK with revision. सबसे पहले बात करते हैं आप सभी लोगों को हमारी तरफ से और, और हमारे परिवार की तरफ से आपके और आपके परिवार को हैप्पी होली। अब अपने बात करते हैं आज के जो भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि लास्ट वीक के अंदर अपनों ने स्टडी किए थे उन सभी के रिवीजन की। सो, बात करते हैं सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में। संयुक्त राष्ट्र विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2021 में किस देश ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया? सो फिनलैंड कंट्री ने इसके अंदर फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। फिर बात यदि अपने करते हैं, ये एक रिपोर्ट जारी की गई थी, ये जो रिपोर्ट पेश की गई है United Sustainable Development Solution Network के द्वारा पर्टिकुलर ये जो रिपोर्ट है वो जारी की गई। इसके अंदर जो इंडिया की रैंक रही है वो वन हंड्रेड थर्टी नाइन्थ रैंक रही है और ये जो रिपोर्ट पेश की गई है टोटल 149 कंट्रीज़ के अंदर ली गई थी, जिसके अंदर इंडिया की जो रैंक है वो वन हंड्रेड थर्टी नाइन्थ रैंक रही थी। अब इसी तरह से यदि बात करते हैं लास्ट ईयर जो रही थी वो इंडिया की जो रैंक रही थी वो वन हंड्रेड फोर्टीन्थ रैंक पे रही थी। अब अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन ग्रामोदय योजना स्टार्ट करी? सो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान और जो हमारे केंद्रीय मंत्री है नरेंद्र सिंह तोमर, उनके द्वारा मध्य प्रदेश के अंदर ये जो योजना है मिशन ग्रामोदय योजना स्टार्ट की गई, जिसके तहत वहाँ पर जो भी पर्सन रहते हैं जिनके घर नहीं है उनको घर प्रोवाइड करवाए जाएंगे और गांव के अंदर जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है उनको और आगे इस योजना के अंदर बढ़ाया जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, वर्ष 2020 के लिए उत्कृष्ट महिला पत्रकारिता पुरस्कार के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार जो है वो किसे प्रोवाइड करवाया गया? सो उत्तर प्रदेश के लखनऊ की रहने वाली नीतू सिंह को ये जो महिला पत्रकारिता का अवार्ड है वो प्रोवाइड करवाया गया। अब यदि अपने बात करते हैं चमेली देवी जैन जो पुरस्कार है ये बेसिकली ये चमेली देवी कौन है? ये जैन समाज की पहली ऐसी महिला वुमन थी, पहली ऐसी महिला थी जो कि जो हमारा स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था उस दौरान सबसे पहले जेल में जाने वाली ये महिला बनी थी और उन्हीं के ऊपर जैन समाज के द्वारा ये जो पत्रकारिता पुरस्कार है वो घोषणा की गई थी। फिर बात करते हैं Stockholm International Peace Research Institute की एक रिपोर्ट आई जिसके अंदर बताया गया कि 2016 से 2020 के दौरान जो हथियार होते हैं उनको आयात करने के मामले में जो विश्व के अंदर दूसरा सबसे बड़ा देश है वो इंडिया बना है और पहले नंबर पे जो है वो सऊदी अरब था। अब यदि अपने बात करते हैं, ये तो है खरीदने के मामले में। अब यदि अपने कहीं के बेचने के मामले में फर्स्ट पोजीशन पे जो रहा था वो यूएसए कंट्री रहा है। और इंडिया की यदि अपने बात करते हैं तो आर्म्स को एक्सपोर्ट करने या जो हथियार होते हैं उनको निर्यात करने के मामले में इंडिया की जो रैंक रही है वो ट्वेंटी फोर्थ रैंक रही है। अब अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। प्रत्येक वर्ष ट्वेंटी मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? सो इंटरनेशनल हैप्पीनेस जो डे है वो इस दिन मनाया जाता है और इस बार इसकी जो थीम रखी गई थी keep calm stay wise and be kind रखी गई थी। सो ये वाला जो क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा और आपको आगे वाले वाले जो भी एग्ज़ाम है उनके अंदर ज़रूर देखने को मिल सकता है। फिर बात करते हैं किस देश के रक्षा सचिव अपनी पहली आधिकारिक यात्रा पर 19 मार्च 2021 को भारत आए थे। सो यूएसए के जो रक्षा सचिव है लॉयड ऑस्टिन, ये भारत की यात्रा पर आए थे और इनके द्वारा ये पद ग्रहण करने के बाद पूरे विश्व के अंदर किसी भी देश की यात्रा ये इनकी पहली थी। फिर बात करते हैं किस राज्य में मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना स्टार्ट की गई। सो राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी के द्वारा ये घोषणा की गई है कि मई मंथ के अंदर यूनिवर्सल हेल्थ सिस्टम के तहत राजस्थान राज्य के अंदर मुख्यमंत्री चिरंजीवी जो योजना है वो स्टार्ट की जाएगी। फिर बात करते हैं पुरुषों के 3000 मीटर या 3000 मीटर की स्टीपल चेज में एक रेस होती है जिसके अंदर नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया गया, वो किसके द्वारा बनाया गया? सो अविनाश साबले जो कि महाराष्ट्र के रहने वाले और आर्मी के अंदर जॉब कर रहे हैं, उनके द्वारा ये रिकॉर्ड बनाया गया है। ये जो रिकॉर्ड इनके द्वारा बनाया गया eight minute twenty second twenty nano second के अंदर इनके द्वारा थ्री थाउजेंड मीटर की स्टीपल चेज जो रेस होती है वो कंप्लीट की गई है। इससे पहले जो ये रिकॉर्ड था eight minute thirty nine second twenty nano second का था। फिर बात करते हैं ये जो रेस का आयोजन किया गया federation cup of senior national race championship का आयोजन किया जा रहा है जो कि पंजाब के पटियाला के अंदर उसका आयोजन किया गया है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सिक्सटी सेवन्थ में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो पुरस्कार मिला वो किसे मिला? सो ये जो पुरस्कार है इस बार दो पर्सन को प्रोवाइड करवाया गया जिन्होंने ये अवार्ड शेयर किया है। सो मनोज बाजपेयी और धनुष। मनोज बाजपेयी को जो ये अवार्ड प्रोवाइड करवाया गया भोसले मूवी के लिए और जो असुरन मूवी है तमिल की उन धनुष को इसके लिए प्रोवाइड करवाया गया है। यदि अपने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करते हैं तो कंगना जो रनौत है उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब यदि अपने बात करते हैं ये जो पुरस्कार है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार ministry of information and broadcasting के थ्रू प्रोवाइड करवाए जाते हैं। सबसे पहले जो ये प्रोवाइड करवाए गए थे 1954 के अंदर प्रोवाइड करवाए गए थे। फिर बात करते हैं कौन सा राज्य अपनी इथेनॉल नीति रखने वाला पहला राज्य बना है। सो बिहार राज्य इसके अंदर फर्स्ट पोजीशन पे आया कि बिहार ही जो है ऐसा राज्य बना है जो अपने यहाँ पर इथेनॉल का प्रोडक्शन करेगा और खुद की नीति भी बनाएगा। अब यदि अपने बात करते हैं इथेनॉल की, सो इसका जो फॉर्मूला होता है वो C two H five O H रहता है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन विश्व कप में पहला स्वर्ण पदक जो है वो किसने प्राप्त किया? सो भारत की तरफ से ये जो गोल्ड मेडल प्राप्त किया दिल्ली की रहने वाली यशस्विनी देशवाल के द्वारा प्राप्त किया गया है। अब आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि ये जो वर्ल्ड कप चल रहा है I double S F world cup shooting का जो वर्ल्ड कप है वो किस देश के अंदर संचालित किया जा रहा है या अभी भी चल रहा है और ये कब तक चलेगा और इसके अंदर इंडिया की पोजीशन जो है वो क्या रहने की उम्मीद है। फिर बात करते हैं, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट्स में बताएंगे। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, रक्षा वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्ट के अनुसार किस देश की सेना विश्व की सबसे मजबूत सेना बनी है? सो ये एक एजेंसी है। यदि अपने बात करते हैं, रक्षा वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्ट ने एक अध्ययन किया जिसके अंदर बताया गया कि पूरे वर्ल्ड के अंदर जो चाइना की आर्मी है वो सबसे स्ट्रॉन्ग आर्मी बनकर उभरी है और ये सी के अंदर जो समुद्र होता है उसके अंदर सबसे फर्स्ट पोजीशन पे है। इसी तरह से सेकंड की बात करते हैं तो यूएसए की आर्मी है जिसकी एयरफोर्स सबसे मजबूत है। थर्ड नंबर की है जो रशिया की आर्मी है जो कि अपना जो थल सेना होती है वहाँ पर सबसे मजबूत बनी। इसी के आगे अपने बात करते हैं फोर्थ नंबर पे हमारे देश का नंबर आता है जो कि इंडिया का है। फिर बात करते हैं ट्वेंटी सेकेंड मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? सो वाटर डे इस दिन मनाया जाता है और इस बार इसकी जो थीम रखी गई वुलिंग वाटर रखी गई है। और यदि अपने बात करते हैं ट्वेंटी सेकेंड मार्च को जो बिहार डे है वो भी मनाया जाता है। बिहार राज्य की जो स्थापना हुई थी ट्वेंटी सेकेंड मार्च नाइनटीन ट्वेल्व को हुई थी, इसी वजह से यहाँ पर बिहार का स्थापना दिवस भी ट्वेंटी सेकेंड मार्च को मनाया जाता है। नीदरलैंड के चौथी बार प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? सो मार्क रूटे ने वहां पर शपथ ली है। ये यहाँ पर कंटिन्यूसली 2010 से वहां पर प्राइम मिनिस्टर के रूप में कार्य कर रहे हैं और अभी फिर उन्होंने वहां पर अभी रिज़ाइन किया था। इनके जो पूरी की पूरी टीम थी, कैबिनेट कमेटी, कैबिनेट जो थी, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया था क्योंकि उनके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे, इस वजह से उन्होंने रिज़ाइन किया। फिर दोबारा चुनाव हुए जिसके अंदर ये दोबारा जीते और दोबारा वहाँ पर अगेन फोर्थ टाइम जो है प्राइम मिनिस्टर बने हैं। फिर बात करते हैं ग्लोबल होम प्राइस सूची में भारत का जो स्थान है वो फिफ्टी सिक्स्थ नंबर पे रहा है। फिर बात करते हैं नियो ग्रोथ का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? सो अजिंक्य रहाणे को इसके लिए किया गया है। और आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि अजिंक्य रहाणे को man of the match Australia series पे मिला था और उस मेडल का क्या नाम है जो कि उनको पहली बार प्रोवाइड करवाया गया पूरे वर्ल्ड के अंदर, ये पहला मेडल जो है उनको दिया गया जो कि एक मैन ऑफ द मैच के रूप में था। जो भी पर्सन मुझे इसका आंसर कमेंट्स में बताएगा उसका जो नाम नेक्स्ट वीडियो के अंदर विद फोटो पब्लिश किया जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार जो है वो किसे मिलेगा? सो बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को इस सम्मान के लिए सम्मानित किया जाएगा। उनके नाम का जो चयन है वो किया गया है। ये बांग्लादेश के रहने वाले हैं। और इसी के साथ साथ जो 2019 का गांधी शांति पुरस्कार है उसके नाम की घोषणा भी की गई, जो कि ओमान के सुल्तान कबूस बिन सैयद बिन को प्रोवाइड करवाया जाएगा। और 2018 का जो ये पुरस्कार था वो जापान के ससाकावा को प्रोवाइड करवाया गया था, जो कि एनटीपीसी की एक शिफ्ट के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था कि 2018 का गांधी शांति पुरस्कार किसे मिला था। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस राज्य के मंत्रिमंडल ने उत्कृष्टता शिक्षा के साथ 100 स्कूल खोलने की मंजूरी प्रोवाइड करवाई है? सो दिल्ली राज्य, जो दिल्ली राज्य के द्वारा ये मंजूरी प्रोवाइड करवाई गई। वहाँ की जो कैबिनेट है अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री बने हुए, उनके द्वारा ये मंजूरी दी गई, जिसके तहत जो स्टीम होती है science, technology, engineering and mathematics, इसके अंदर जो छात्र हैं उनकी रुचि को आगे बढ़ाने, उसके अंदर आगे नए एक्सपेरिमेंट करने के लिए पर्टिकुलरली स्कूल को ओपन करने की घोषणा की गई है। फिर बात करते हैं जल शक्ति अभियान, कैच द रेन अभियान किसके द्वारा स्टार्ट किया गया? सो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा बेसिकली ये अभियान स्टार्ट किया गया, जिसके तहत जो हमारे पान रेन का जो वाटर होता है उसको कितना ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षित किया जा सकता है उसके लिए ये अभियान स्टार्ट किया गया। और ट्वेंटी सेकेंड मार्च जो जल दिवस होता है उसी दिन इसकी घोषणा की गई थी। फिर बात करते हैं दिल्ली में शराब पीने की एक नई जो एज है वो डिसाइड की गई है। सो नई एज जो है वो 21 ईयर डिसाइड की गई है। इससे पहले जो ये एज थी वो 25 ईयर ओल्ड थी। फिर बात करते हैं प्रत्येक वर्ष 23 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो शहीद दिवस इस दिन मनाया जाता है। इस दिन हमारे देश के तीन जो क्रांतिकारी थे भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, उनको 23 मार्च 1931 को फांसी की सजा दी गई थी, जिसी वजह से ये पर्टिकुलर डे मनाया जाता है। फिर बात करते हैं ऑल इंग्लैंड ओपन में महिला एकल का खिताब किसने जीता? सो जापान की नोजोमी ओकुहारा के द्वारा ये अवार्ड जो जीता गया था। और इसी तरह से यदि अपने मेंस कैटेगरी की बात करते हैं तो मलेशिया के ली जी जियांग के द्वारा ये जीता गया है। फिर बात करते हैं किस टीम ने T twenty road safety world series का फाइनल जीता। सो इंडिया लीजेंड्स के द्वारा ये जीता गया और उन्होंने श्रीलंका लीजेंड्स को इसके अंदर हराया था। ये बेसिकली एक क्रिकेट की सीरीज़ है जिसके अंदर जो अपने पुराने क्रिकेट प्लेयर थे उन्होंने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया और इस पूरी सीरीज़ के अंदर टोटल सिक्स जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया था और जो फाइनल खेला गया वो इंडिया के अंदर खेला गया था और इंडिया की जो और श्रीलंका की टीमों ने फाइनल इसके अंदर खेला था। फिर बात करते हैं bring government and people closer पुस्तक जो है उसके जो राइटर है वो डॉक्टर एम रामचंद्रन जी हैं। इस पुस्तक का जो विमोचन किया गया हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी है उनके द्वारा किया गया है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, भारत के फोर्टी एट्थवें मुख्य न्यायाधीश कौन हो सकते हैं? सो इसका राइट आंसर होगा एन वी रमन्ना जो है वो इस हो सकते हैं। फोर्टी सेवन्थ नंबर के जो मुख्य न्यायाधीश है एस ए बोबड़े, शरद अरविंद बोबड़े के द्वारा ये नाम की सिफारिश की गई है कि ये अब सबसे ज़्यादा जो मोस्ट सुपर सीनियर जो जज है वो यही हैं, सो इनको नेक्स्ट न्यायाधीश बनाया जाए। फिर बात करते हैं किस राज्य सरकार ने भारत का पहला सरकार संचालित पशु एंबुलेंस नेटवर्क जो है वो लॉन्च किया। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी जी के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। और जो जगन मोहन रेड्डी जी हैं उनको वर्ष 2000 के लिए Skoch CM of the year award से भी सम्मानित किया। फिर बात करते हैं इस क्वेश्चन की, अपने बात कर चुके हैं। पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप 2021 में स्वर्ण पदक जो है वो किसके द्वारा जीता गया? सो सिंहराज के द्वारा जीता गया। और ये जो आयोजन किया जा रहा है para Olympic shooting world cup का, यूएई के बिन एलिन नाम की जगह है, वहाँ पर इसका आयोजन किया गया। और जो मेडल लिस्ट जारी की गई है जिसके अंदर इंडिया इसके अंदर थर्ड पोजीशन पे रहा है। फिर बात करते हैं ट्वेंटी फोर्थ मार्च को जो है वह टीबी डे मनाया जाता है। और वर्ल्ड क्लॉक इस बार इसकी जो थीम रखी गई थी वो क्लॉक टिकलिंग नाम से रखी गई है। फिर बात करते हैं किस देश ने 38 विदेशी उपग्रहों को कक्षा में सफलतापूर्वक लॉन्च किया। सो रशिया कंट्री के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। इस ये जो थर्टी एट सैटेलाइट लॉन्च किए गए इनके अंदर मुख्य बात यह है कि जो ट्यूनेशिया नाम की कंट्री है उसके द्वारा पहला जो सैटेलाइट बनाया गया स्वदेश निर्मित सैटेलाइट वो भी इसके अंदर लॉन्च किया गया है और उसका जो नाम रखा गया है वो चैलेंज फर्स्ट नाम से रखा गया है। फिर बात करते हैं किस हिंदी लेखक को व्यास सम्मान 2020 से सम्मानित किया जाएगा। सो के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा प्रोफेसर शरद फागड़े को इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा, जो कि उनके उपन्यास पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी नाम से लिखा गया है, जो उन्होंने 2010 के अंदर लिखा था। इस उपन्यास के लिए इनको इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। फिर बात करते हैं किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिका के राष्ट्रपति जो बिडेन के नए सर्जन जो जनरल होते हैं उसकी पोस्ट के लिए चयन किया गया, सो विवेक मूर्ति को सिलेक्ट किया गया है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, महिलाओं में आईसीसी टी ट्वेंटी की रैंकिंग में शीर्ष स्थान किसने प्राप्त किया? सो भारत की 17 वर्ष की शेफाली वर्मा जो है वो टॉप पोजीशन पे रही है। और यदि अपने मेंस कैटेगरी की बात करते हैं तो इंग्लैंड के जो डेविड मलान है वो इसके अंदर फर्स्ट पोजीशन पे रहे हैं। फिर बात करते हैं किस रेटिंग एजेंसी के अनुसार भारत की जो जीडीपी दर है फाइनेंशियल ईयर 22 के लिए जो रहेगी 12.8 परसेंट। सो फिच रेटिंग के द्वारा ये अनुमान जारी किया गया। फिच रेटिंग की यदि अपने बात करते हैं तो इसका जो हेडक्वार्टर है वह न्यूयॉर्क यूएसए के अंदर प्रेजेंट है और जॉन फिच के द्वारा फिच रेटिंग की स्थापना की गई थी। फिर बात करते हैं कौन सा देश विश्व का पहला जो है वो जहाज सुरंग या फिर शिप टनल जो है उसका निर्माण कर रहा है। सो नॉर्वे कंट्री के द्वारा बेसिकली इसका निर्माण किया जा रहा है और ये जो सुरंग बनाई जा रही है उसका नाम जो है स्टैड शिप टनल रखा गया। स्टैड हैवेट नाम का वहाँ पर एक प्रायद्वीप है और स्टैड जो समुद्र है वहाँ पर इसका निर्माण किया जा रहा है, जिसकी वजह से इसका नाम स्टैड शिप टनल रखा गया है। और ये जो टनल बनाई जा रही है इसकी जो डायमेंशन है वो 49 इंटू थर्टी सिक्स मीटर या उनचास से 36 मीटर रखी गई है और इसका जो लगभग खर्चा आएगा, जो कॉस्ट है वो 2.8 बिलियन नॉर्वेन क्रोनर जो होती है यहाँ की करेंसी चलती है वो खर्च होगी। फिर बात करते हैं बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत का स्थान जो है फोर्टीन्थ नंबर का है और इससे पहले जो लास्ट ईयर था वो फिफ्टी थर्ड नंबर का था। ये जो इंडेक्स जारी किया गया है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया गया, जिसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड जिनेवा के अंदर प्रेजेंट है। फिर बात करते हैं खेलो इंडिया जो गेम थे उनका जो समय डिसाइड किया गया था वो 21-22 तक किया गया था, लेकिन अब इसको भारत सरकार के द्वारा 25-26 तक बढ़ा दिया गया है। फिर बात करते हैं 2050 तक भारत जो है शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य वो प्राप्त कर लेगा। फिर बात करते हैं इन जो इंडियन ओवरसीज बैंक है जिसका हेडक्वार्टर तमिलनाडु के चेन्नई के अंदर प्रेजेंट है, इस बैंक के द्वारा बेसिकली आईओबी टेंडी नाम से एक सेविंग अकाउंट खोले जाने की घोषणा की गई है। फिर बात करते हैं माई एक्सपेरिमेंट विद साइलेंस नाम से एक पुस्तक जो लिखी गई वो समीर सोनी के द्वारा लिखी गई है। अब आप लोग मुझे कमेंट्स में बताएंगे कि माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ नाम से एक ऑटोबायोग्राफी लिखी गई है वो किसके ऊपर और किसके द्वारा लिखी गई है। जो भी पर्सन मुझे इसका आंसर कमेंट्स में बताएगा उसका नाम नेक्स्ट वीडियो के अंदर विद फोटो पब्लिश किया जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Unique identification authority of India के सीईओ के रूप में भी हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? सो सौरभ गर्ग को इसके लिए सिलेक्ट किया गया है। फिर बात करते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में कौन से खेल जो है वो शामिल किए गए? सो योगासना गेम जो है वो अभी हाल ही में शामिल उसके अंदर किया। इससे पहले भी इसके अंदर जैसे कि अपने मध्य प्रदेश के मलखम की बात करते हैं, मणिपुर की थांग था की बात करते हैं और पंजाब के गटका डांस की बात करते हैं, केरला के करयायुपुरी नाम से एक गेम है जो कि तलवारबाजी से रिलेटेड है वो भी इसके अंदर शामिल किया गया था। फिर बात करते हैं प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2020 के लिए किसे प्रदान किया जाएगा? सो आशा भोसले को प्रदान किया जाएगा। फिर बात करते हैं core net global academy challenge 6.0 जो है वो किस आईआईटी के द्वारा जीता गया? सो आईआईटी खड़गपुर के द्वारा बेसिकली ये जीता गया। फिर बात करते हैं भारतीय खाद्य निगम का सीएमडी जो है वो किसे नियुक्त किया गया? सो अतीश चंद्रा जी को इसके लिए नियुक्त किया गया है। अब यदि अपने एफसीआई की बात करते हैं, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, तो इस ये जो है पर्टिकुलर अपना जो कंज्यूमर अफेयर्स और जो फूड डिस्ट्रीब्यूटर जो एक मिनिस्ट्री है जिसके हेड पीयूष गोयल जी अभी बने हुए हैं, रामविलास पासवान जी पहले इसके हेड थे, उनकी मृत्यु के बाद उन पीयूष गोयल को इसका अतिरिक्त कार्यभार दिया गया, उसी के ये अध्यक्ष अभी बने हैं। फिर बात करते हैं आंध्र प्रदेश के कुर्नूल में हवाई अड्डे का जो उद्घाटन हुआ है, हरदीप सिंह पुरी जी जो कि हमारे देश के एविएशन मिनिस्टर और जो urban and home affair minister है उनके द्वारा किया गया। फिर बात करते हैं भारत का पहला टीबी मुक्त केंद्र शासित प्रदेश जो है वो कौन सा बना? सो लक्षद्वीप जो है वो बना है। फिर बात करते हैं इसी के अंदर यदि जम्मू कश्मीर का जो बदगुम डिस्ट्रिक्ट है उसको भी टीबी मुक्त कर दिया गया और इसी के साथ साथ टीबी की जो रोग का उपचार करने के मामले में हिमाचल प्रदेश पूरे देश के अंदर नंबर वन पे रहा है। फिर बात करते हैं नेम्स ऑफ द वुमन जो पुस्तक है वो लिखी गई, वो किसके द्वारा लिखी गई? सो जीत थाइली के द्वारा पर्टिकुलर ये बुक लिखी गई है। सो ये था आज का वीडियो। यदि आप लोगों को पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GKwithrevision channel को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया उसको भी आप प्रेस कीजिए। जैसे ही आप इसको प्रेस करते हैं तो मेरे द्वारा दी गई हर इंफॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फोटो ऑफ द कैंडिडेट की जगह उस पर्सन का फोटो नेक्स्ट वीडियो के अंदर पब्लिश किया जाएगा, जो कि आज के क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट्स में बताएंगे। At the last, thanks for watching, thank you.